हेलो स्टूडेंट, मैं शाइन लूथरा। आज हम करेंगे क्लास सेवन का हिस्ट्री का चैप्टर नंबर एट करेंगे हम। इसके क्वेश्चन आंसर्स हम इसमें करेंगे। सबसे पहले हमें दिया हुआ है मैच द फॉलोइंग। तो मैच द फॉलोइंग में सबसे फर्स्ट है द बुद्धा। द बुद्धा क्या है? द बुद्धा है द क्वेश्चन सोशल डिफरेंसेस। जो बुद्धा थे उन्होंने क्या था, उनका क्वेश्चन था जो ये सामाजिक डिफरेंसेस हैं इसके ऊपर बुद्धा का, ठीक है। उसके बाद है शंकरा देवा। शंकरा देवा जो है वो इसके साथ है नाम घर। निज़ामुद्दीन औलिया, निज़ामुद्दीन औलिया कौन थे? सूफी सेन थे। और नारायणाज जो थे वो किसकी पूजा करते थे, किसकी वर्शिप करते थे? शिवास की। और अलवर जो थे वो विष्णु की वर्शिप करते थे। फिलअप्स देखेंगे। फर्स्ट है Shankara was an advocate of Advaita. जो शंकरा थे वो किसके किसके समर्थक थे? अद्वैता के। Ramanujan was influenced by, Ramanujan किससे प्रभावित थे? अलवर से। सी देखते हैं, बासवाना, अल्लाम प्रभु और Akkamahadevi were advocate of Veerashaivism. अब जो ये बासवाना, अल्लाम प्रभु और जो अक्कमा देवी थे वीर शैवम। अब जो ये जो थे बासवाना, अल्लाम प्रभु, अक्कमा देवी किसके थे? वीर शैवम के, ठीक है, ये उनके एडवोकेट ऑफ वीर शैवम। उसके बाद डी है Pandharpur was an important centre of the Bhakti tradition in Maharashtra. जो पंधारपुर है वो एक इम्पोर्टेंट सेंटर है महाराष्ट्र के अंदर, किसका? भक्ति ट्रेडिशन का।
Question number three है, describe the beliefs and practices of the Nathpanthi Siddhas and yogis. अब जो नाथपंथी सिद्धांत और जो योगीज हैं इनके विश्वास और इनकी प्रथाओं को यहाँ पे हमने डिस्क्राइब करना है। तो the belief and the practices of Nathpanthi Siddhanta and the yogis under यहाँ पे कुछ, कुछ हमने नीचे जो है इसमें लिखी हुई हैं। तो सबसे पहले जो नाथपंथी योगीज और जो नाथ और ये योगीज जो थे वो क्या करते थे? क्रिटिसाइज करते थे। किसके रिचुअल्स को क्रिटिसाइज करते थे? Conventional religion, except of the convention religion religion यानी कि जो पारंपरिक धर्म के जो कर्म कांड थे, जो रिचुअल्स थे, उनको ये आलोचना करते थे। सेकंड, रिनंसिएशन ऑफ वर्ल्ड, मतलब कि संसार को त्यागने के लिए बोलते थे। थर्ड जो था वो कहते थे पाथ ऑफ सेल्वेशन, यानी कि जो मोक्ष का जो रास्ता है मेडिटेशन ऑन द फॉर्मलेस, यानी कि मोक्ष के लिए जो है क्या करना पड़ेगा, ध्यान मेडिटेशन करनी पड़ेगी। फोर्थ है ultimate reality and realisation of one's. Ultimate reality मतलब परम वास्तविकता और एकता की प्राप्ति। और फिफ्थ है इंटेंस ट्रेनिंग ऑफ, अब इसमें किस चीज़ की ट्रेनिंग बोला गया, माइंड एंड बॉडी थ्रू, जो शरीर और जो आ, मन है उसको किस चीज़ की प्रैक्टिस करने के लिए बोला गया, योग करने के लिए बोला गया, ब्रीथिंग एक्सरसाइज करने के लिए बोला गया और मेडिटेशन करने के लिए ये बोलते थे। तो यही इनके जो हैं वो आ, क्या थे, इनकी प्रैक्टिसेस और बिलीफ थे, किनके, नाथपंथीस के, योगीज के और नाथपंथी योगी और सिद्धार्थ के। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेकेंड, नहीं question number fourth. Question number fourth है what were the major ideas expressed by Kabir. अब जो कबीर के जो विचार थे वो क्या थे और कैसे अपने विचारों को व्यक्त करते थे, ठीक है। तो major ideas of Kabir was as follow. ये इन्होंने बताया कि rejection of the orthodox religion and the religion tradition, ठीक है। ऑर्थोडॉक्स रिलीजन क्या होता है, रूढ़िवादी धर्म जो होता है, तो उसको रिजेक्ट करने के लिए बोलते थे, रिजेक्शन ऑफ द रूढ़िवादी धर्म, और जो उनकी धार्मिक, धार्मिक जो परंपराएं थी उनको वो रिजेक्ट करते थे, उनको वो स्वीकार नहीं करते थे। सेकेंड है religion was the accessible to all, यानी कि जो धर्म है वो सबके लिए ईजी होना चाहिए, सुलभ होना चाहिए, धर्म जो है बहुत टफ नहीं होना चाहिए किसी के लिए भी। तो criticism of all external worship of Brahmanical Hinduism and Islam, और जो ब्रह्मावादी के जो हिंदू और धर्म इस्लाम के जितने भी उनके एक्सटर्नल वर्शिप थी, जो बाहरी पूजा थी, उसको भी वो क्या करते थे, क्रिटिसाइज करते थे। नो कास्ट सिस्टम, कहते थे कोई भी जाति व्यवस्था नहीं है। और उसके बाद हमारा है फिफ्थ है belief in formless God. Formless God कौन सा होता है, जिसका कोई आकार नहीं होता। सिक्स्थ है bhakti and the devotion is only path of the salvation. उन्होंने बोला कि मोक्ष का जो रास्ता है वो सिर्फ भक्ति ही है, ठीक है। तो उन्होंने भक्ति ही और भक्ति को ही मोक्ष का रास्ता बताया, और भक्ति और शक्ति है भक्ति और and devotion. He expressed his ideas through couplets. अब इसमें क्या है कि वो अपने जितने भी विचार जो है वो व्यक्त करते थे वो दोहों के थ्रू जो है वो व्यक्त करते थे, अपने विचार जो है वो दोहों के थ्रू बताते थे। फिफ्थ है what were the major belief and practices of Sufi. अब हमें यहाँ पे सूफीज के जो बिलीफ और प्रैक्टिसेस हैं वो हमने यहाँ पर बतानी है। तो सूफी जो थे वो क्या थे, बहुत ही मैजेस्टिक थे, बहुत ही परमेश्वर में जो है उसमें लीन रहने वाले लोग थे। सूफी जो होते हैं ना, जो हमेशा जो है अपने खुदा में जो लीन रहते हैं वो होते हैं Sufis. They rejected outward religiosity and gave emphasize on love and devotion of God. अब उन्होंने क्या रिजेक्ट किया, outward religiosity and gave emphasize on love. उन्होंने जो बाहरी जो धार्मिकता जो थी ना उसको खारिज कर दिया और परमेश्वर के साथ लव एंड डिवोशन, प्रेम और भक्ति पर जोर दिया। They inspired people to the compassionate toward all fellow human being. अब उन्होंने जो सारे लोगों को किस चीज़ के लिए बोला कि इंसान के अंदर क्या होना चाहिए, कंपैशनेट, मतलब कि एक दयालुता जो है मनुष्य के प्रति जो है उसके लिए वो क्या करते थे, प्रेरित करते थे, इंस्पायर्ड करते थे कि लोगों का एक दूसरे के अंदर क्या होना चाहिए, दया होनी चाहिए एक दूसरे के लिए, दयालुता होनी चाहिए। तो ये लोग सूफी ऐसे जो हैं वो बताते थे। आगे हैं दे रिजेक्टेड आइडियल वर्शिप। वो मूर्ति पूजा के खिलाफ थे, मूर्ति पूजा जो है वो नहीं करते थे। And considerably simplified rituals of worship into collective prayers. और जो वो जो कलेक्टिव प्रेयर्स क्या होती हैं, जो आ, सब मिलके सामूहिक प्रार्थना जो होती है ना, उसको उन्होंने वहाँ पे इजी बना दिया था।
सिंप्लीफाई रिचुअल उसको ईजी बना दिया था। उसके बाद third they believe that the heart can be train to look at the world in different way वो ये मानते थे कि जो हमारा दिल है, जो दिल है ना, उसको ट्रेन किया जा सकता है, उसको सिखाया जा सकता है, उसको तैयार किया जा सकता है कि संसार को एक अलग नज़रिए से देख सके, उनकी प्यार प्यार के नज़रिए से देख सके। इस, वो ये मानते थे कि हम अपने मन को, अपने दिल को इस चीज़ के लिए तैयार कर सकते हैं कि संसार को एक अलग नज़र से देखें, यानी कि प्रेम के नज़र से। They develop elaborate method of training using using zikr meaning chanting of a name और sacred formula contemplation sama singing, raag, dancing, discussion of parables, breath control etcetera under the guidance of master called Pir. अब वो ये चीज़ भी कहते हैं कि उनका ये भी है कि वो कहते हैं कि अगर किसी के थ्रू, किसी के गाइडेंस के थ्रू, किसी के नीचे रह के, जिसको पीर कहा जाता है, उसके नीचे रह के जो है वो उन्होंने क्या किया, they develop elaborate method of training. जिक्र का यूज़ करके उन्होंने, जैसे कि नाम जपना, चैंटिंग ऑफ नेम, और जो माला जपना, स्क्रेट फार्मूला जो होता है, और कंटेम्पलेशन करना, चिंतन करना, सामा मतलब कि अपने जो गाने होते हैं, भजन वगैरह, राग वगैरह करने, डांसिंग करनी, या फिर डिस्कशन ऑफ पैराबल्स, जो दृष्टांत होते हैं उनको डिस्कस करना, और ब्रीथिंग कंट्रोल एक्सरसाइज, सांस को कंट्रोल करना, ये सब जो कर सकते हैं किसके अंडर रह के, एक पीर के अंडर रह के जो है वो उन्होंने ये एक डेवलप किया, एक मेथड ऑफ ट्रेनिंग जिक्र का इस्तेमाल करके, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। Why do you think why do you think many teacher reject prevalent religions belief and practices? आप ऐसा क्यों मानते हैं? आपके विचार से जो बहुत सारे टीचर्स जो शिक्षक हैं उन्होंने प्रीवलेंट रिलीजियंस यानी कि जो प्राचलिक धार्मिक हैं और जो उनके बिलीव्स हैं उसको अस्वीकार क्यों किया? तो yes, many teachers rejected prevalent religious belief the practices because they had numerous shortcomings and they promoted division in society. हाँ, कई जो टीचर्स हैं, जो शिक्षित हैं, उन्होंने प्रीवलेंट रिलीजियस को जो है वो रिजेक्ट किया, बिलीव्स को और प्रैक्टिसेस को रिजेक्ट किया, because क्योंकि उनमें कई कमियां थी और उनमें उन्हें और उन्होंने समाज में क्या किया था, डिवीज़न को बढ़ा दिया था, प्रमोट कर दिया था, समाज के अंदर जो विभाजन था ना उसको बढ़ा दिया था, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं, इसलिए उन्होंने जो है रिजेक्ट किया था उनकी प्रथाओं और विश्वासों को। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। What were the major teaching of Baba Guru Nanak Dev? और गुरु नानक देव की टीचिंग क्या थी यहाँ पे भी बतानी है। तो वर्शिप ऑफ वन गॉड, एक परमेश्वर की आराधना कह सकते हो, पूजा करने के लिए वो कहते थे। सेकंड है irrelevance of caste, creed and gender for the attaining liberation. Liberation क्या होता है? मोक्ष। मोक्ष प्राप्ति यानी कि मुक्ति प्राप्ति के लिए उन्हें जाति, संघ और लिंग को जो है वो इररेलेवेंस किया, ठीक है। उसके बाद the pursuit of active life with the strong sense of social commitment. जो जितनी भी ये Active life and the strong sense social commitment मतलब जो सामाजिक प्रतिबद्धता की एक मजबूत भावना के साथ उन्होंने एक सक्रिय जीवन की जो है खोज करी, एक एक्टिव लाइफ की उन्होंने खोज करी। नाम the Dham is the major essence of his teaching. नाम और धाम, धाम मतलब हिंदी में है बाद, या फिर नाम और धाम जो है वो उनकी शिक्षाओं की एक प्रमुख टीचिंग थी। नाम जपना, किरत करना एंड वंड चखना। वंड चखना मतलब होता है आ, लंगर वगैरह जो होता है ना, आपस में मिलके जो खाते हैं, वंड छकना, छकना मतलब खाना, वंड मतलब बाट की खाना। Basic of right belief and ये ही जो उनके विश्वास थे कि एक तो परमेश्वर का नाम जपना है, किरत करना मतलब होता है भजन कीर्तन करना। तो यहाँ पे किरत कामा लिखा हुआ है, किरत काम भी हो सकता है या फिर किरत करना, किरत कामा एंड द वंद चखना बेसिक जो उनकी बिलीफ थे, एंड द वर्शिप, ठीक है, वर्शिप करना, एंड द ऑनेस्ट लिविंग, ईमानदारी से जीना, एंड हेल्पिंग ईच अदर या हेल्पिंग अदर्स, एक दूसरे की मदद करना, ठीक है। द आइडियल ऑफ इक्वलिटी, सबको समानता से देखना, ये भी जो है उनकी टीचिंग्स में था। अब एट्थ देखते हैं, for either और Veer Shaivas for the और the saints of the Maharashtra discuss their attitude toward caste. Veer Shaiva जो थे या महाराष्ट्र के संतों के जाति के प्रति यानी कि कास्ट के प्रति उनके क्या दृष्टिकोण थे, ये हमें बताने हैं। किनके, वीर शिवाज और संत के कास्ट के प्रति क्या उनके नजरिया था, उनका क्या दृष्टिकोण था। तो attitude of Veer Shaivas, attitude of the Veer Shaivas toward caste, they believe in the equality of all human beings. वो क्या मानते थे कि सभी मनुष्य के बीच में समानता में विश्वास करते कि सभी इंसान जो है इक्वल है, समान है। They were against Brahmanical ideas about the caste and the treatment of women. अब जो ब्रह्मवाद के विचार थे और जो औरतों के साथ जिस तरह का व्यवहार किया जाता था उसके वो क्या थे, अगेंस्ट थे। They wished for a society where people all the backgrounds could living in the harmony without any feeling of high and the low, rich and poor. अब वो वे एक ऐसे समाज की कामना करते थे जहाँ पर सब लोग जो है ना ऊंच नीच, अमीर गरीब, इनकी जो भावनाओं के बीच में कोई भी मतलब कि ऐसा कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए, सबको एक समान होना चाहिए। तो वो ऐसे समाज की एक जो है वो विश करते थे कि हमारी सोसाइटी ऐसी होनी चाहिए of of people of all background could living in harmony. जितने भी ऑल बैकग्राउंड के लोग हैं वो सब हार्मनी से रहें विदाउट एनी फीलिंग। कोई ऐसी फीलिंग नहीं होनी चाहिए किसी की ये ऊंचा है, ये नीचा है, ये गरीब है या ये अमीर है, ठीक है। तो ये जो था वो क्या था हमारा वीर शिवास और संत of the Maharashtra discuss their caste के प्रति जो है इनकी ये नज़रिया था, ठीक है।
उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। Why do you think ordinary people preserved the memory of Mirabai? अब यहाँ पे बताना है कि आपको ऐसा क्यों लगता है कि जो आम लोग हैं, ऑर्डिनरी पीपल है, उन्होंने मीराबाई की जो मेमोरीज हैं, जो उनकी यादें हैं, उसको क्यों संजोए रखा हुआ है, अपने अंदर क्यों बसाए रखा हुआ है। तो due to the following reason the ordinary people preserve the memory of Mirabai. इसके कुछ वजहें बता रखी हैं कुछ। She was a queen and devoted of Krishna, की वो एक मीराबाई जो थी क्या थी, एक रानी थी और कृष्ण की भक्त थी। She compose the she composed innumerable bhajans, उन्होंने बहुत सारे असंख्य भजनों की क्या किया, कंपोस्ट किया, expressing her intense devotion of his beloved lord. अपने भगवान के प्रति जो है उन्होंने बहुत ही ज़्यादा क्या एक्सप्रेस किया, डिवोशन जो है उन्होंने एक्सप्रेस किया, अपनी भक्ति को जो है इंटेंस भक्ति को उन्होंने शो किया, किसके थ्रू, बहुत सारे भजन गा कर लिख कर कंपोज करके। She felt sorry she left she left her husband place in order to follow the path of devotion. अब उन्होंने भक्ति के मार्ग पर चलने के लिए अपने पति को भी, उनका जो पति का जो महल था, पैलेस था, हस्बैंड पैलेस जो था, उसको भी त्याग दिया। She even drank poison drunk poison she even drunk poison sent by her husband. अब जो उनके हस्बैंड ने उनके लिए एक जहर भेजा था, उन्होंने वो भी पी लिया, but she didn't not die, लेकिन वो मरी नहीं। This popularised her as being, वो मरी नहीं लेकिन उन उन इस, ऐसा होने से क्या हुआ, उसे होने के रूप में जो है लोकप्रिय किया गया, सेव बाय लॉर्ड, वो लॉर्ड के द्वारा बचाई गई। Thus her thus her authenticity as a true devotee was proved. इससे जो है क्या शो होता है कि जो उनका जो ऑथेंटिसिटी है, जो एक सच्चे भक्त के रूप में उनकी जो है वो एक प्रमाणित प्रूव हुई, ठीक है, एक सच्चे भक्त के रूप में वो प्रूव हुई। Her song openly challenged the norm of the upper caste and become popular with the masses in Rajasthan and Gujarat. अब जो उनके गीत से जो अपर कास्ट है, यानी कि जो उच्च जाति के लोग हैं, और and the become popular with the mass of Rajasthan, उनके गीतों से जो ज़्यादा जो अपर कास्ट के मापदंडों को खुले तौर पर चुनौती दी जाती थी, और राजस्थान और गुजरात में जनता के बीच में वो बहुत ही ज़्यादा वो क्या थी, पॉपुलर थी, फेमस थी, ठीक है। तो ये हमारा जो इसके क्वेश्चन आंसर सारे कंप्लीट हो जाते हैं। होपफुली आपको हमारा ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो। वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you.